DainikSavera टीवी देख रहे सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं नीरज बाली। इस समय हम पहुंचे हैं हल्का रामपुरा फूल में, जहां पर हम बातचीत करेंगे आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार मनजीत सिंह सिधू जी से। सर, सबसे पहले DainikSavera में आपका स्वागत है।
Thank you, thank you.
Sir, किन मुद्दों को लेकर आप चुनाव मैदान में उतरे हैं?
चुनाव में बेसिकली तो ये है कि सत्तर साल आज़ादी हमें जो कह रहे हैं कि हमें आज़ादी मिली है, वो मिल सही मायने में यहाँ तो पंजाब में मेरे को लगता नहीं है कि किसी तरह की आज़ादी है। यहाँ इमरजेंसी लागू की गई है। यहाँ पर कोड ऑफ कंडक्ट जब लगा तो लोगों को ऐसे लगा था कि शायद वो जो इमरजेंसी हमारे पर लगी हुई थी वो छूटी है, अब टूटी है। तो सबसे पहले तो लोगों को ये बात उनके दिलों में जानी चाहिए, इस तरह की सरकार लेकर आएंगे कि उनको ये लगे कि हमारी अपनी सरकार है, फ्रीडम टू स्पीच हो जिसमें इस तरह की फ्रीडम, उनकी जो राइट्स हैं वो सारी दी जाएं उनको। ऐसी सरकार लेकर आने की तमन्ना है। इन मुद्दों
सर, अगर हम अगर हम रामपुरा फूल की बात करें तो यहाँ पर ऐसे क्या स्थानीय मुद्दे हैं जिनको लेकर आप चुनाव मैदान में उतरे हैं और विरोधियों पर निशाना साध रहे हैं?
सबसे अहम मुद्दा मैं कहूँगा, एक तो यहाँ पे एजुकेशन सिस्टम है जो, अगर रामपुरा फूल शहर की बात ही करें तो लड़कियों के लिए कॉलेज नहीं है। और जो हमारे यहाँ ऑल्दो मंत्री साहबान यहाँ से एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं, फिर भी हमारे गांव के स्कूलों में ऐसा सिस्टम था कि टीचर्स नहीं थे, टीचर्स अगर थे तो ओवरबर्डनड थे, बच्चे तीन तीन सौ के पीछे एक टीचर। अभी मैं आज की डेट में भी बात करूं तो एक प्राइमरी स्कूल है सलावतपुरा गांव में, तो वहां पे एक भी टीचर नहीं है प्राइमरी स्कूल में। ये सिस्टम लाने के लिए ही आम आदमी पार्टी एक तो स्कूल्स में टीचर्स की रिक्रूटमेंट और जो ऑलरेडी चल रहे हैं उनको रेगुलर करने की जो एडहॉक बेसिस पे हैं, एक तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है। दूसरा मैं कहूँ तो एक आंगनवाड़ी में जो जॉब कर रहे हैं या मिड डे में जॉब कर रहे हैं, उनके लिए भी उनकी जो इस वक्त सैलरी है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और ट्वेल्व हंड्रेड है, जबकि वो एटलीस्ट जो वेज, डेली वेजेस के हिसाब से तो होनी चाहिए। फिर अगर बात करें तो रामपुरा फूल की इंडस्ट्री यहाँ की ख़त्म हो चुकी है, उसको दोबारा सही लाइन पे लेकर आएंगे। अंडर ब्रिज का यहाँ पे बड़ा डिमांड है, एक रेलवे अंडर ब्रिज का, या ओवर ब्रिज या अंडर ब्रिज, वहाँ पे बेसिकली सारा दिन रेलवे फाटक बंद रहते हैं। बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जो मैं कहूँ तो बार बार दोहराते जाएंगे कोई तो बहुत लंबी लाइन बन जाती है।
अगर हम बात करें अ, सेहत सहूलतों की, जिस तरह से आम आदमी पार्टी दिल्ली में एक हवाला दे रही है वहाँ की व्यवस्था को लेकर, तो आप सेहत सहूलतों को लेकर किस तरह से अ, अग्रसर होंगे?
देखिए, ये आम आदमी पार्टी ने वहाँ पे मोहल्ला क्लिनिक्स बनाए हैं और यहाँ पे पंजाब में ये वादा किया है कि पिंड क्लिनिक्स बनेंगे। हर गांव में जो पिंड है, जिसको हम गांव को पंजाबी में पिंड बोलते हैं, उस हर पिंड में एक ऐसा क्लिनिक बनेगा। यहाँ पे फ्री उनके डायग्नोसिस होगा और फ्री ही उनका इलाज होगा। जो भी बीमार होंगे, अगर उनको ऐसी कोई बीमारी है कि वहाँ पे इलाज नहीं हो सकता तो बड़े अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में भेजा जाएगा। सरकार ने वहाँ पे भी जो दिल्ली में मैं कहूँ तो आम आदमी पार्टी ने जो एजुकेशन का बजट था उसे डबल किया था और मेडिकल का भी जो बजट, इनफैक्ट जो प्रपोज्ड बजट्स थे कई चीज़ों के, जैसे कि मैं कह दूँ ब्रिजेस के थे, उन पुलों में पैसे बचाकर उनको दूसरी जगहों पर यूटिलाइज़ किया था as such an medical aid. तो ये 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 सब एजुकेशन और मेडिकल पे ज़्यादा मतलब स्ट्रेस दिया जाएगा और हर हालत में ये दो बड़ी सहूलतें हैं जो हर गांव में हर मैं कहूँ कि हर वासी को पहुंचाई जाएंगी।
सर, अगर हम नशों की को लेकर बात करें, नशे और लॉ एंड ऑर्डर को लेकर, तो यहाँ पर किस तरह की समस्या है?
देखिए, हमारे रामपुरा फूल की बात करूं तो रामपुरा फूल वैसे तो सारे पंजाब में ये हाल है, रामपुरा फूल इससे मोस्ट अफेक्टेड है जो लॉ एंड ऑर्डर की वजह से है। यहाँ मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन कई गाँवों में ऐसे इंटरगैंग वॉर्स हुई हैं और लड़कों की डेथ्स हुई हैं, कई जेल में पड़े हैं, बहुत बड़ी तादाद में जेल में पड़े हैं। फिर जो उनके ऊपर केसेस कुछ ऐसे भी हैं जो कि पॉलिटिकल, जिनको लिवरेज थी कि मैं कहूँ कि उनको प्रोटेक्शन थी, वो वो प्रोटेक्शन की वजह से काम करते रहे और उनको इस रास्ते पर लाने वाले भी पॉलिटिकल लीडर्स थे। ये सब एक गुंडागर्दी का माहौल जो पंजाब में बनाया है उसको ख़त्म किया जाएगा। लोग लोगों को रात के 12 बजे भी निकलें घर से तो उनको ये लगे कि हम लोग सेफ़ हैं, इस तरह का माहौल बनाया जाएगा। दूसरी बात, आप एक तो आपने लॉ एंड ऑर्डर की की थी, दूसरी की थी आपने नशों की।
नशों की।
नशों की बात अगर करें तो नशों की बात ये है कि मकबूलपुरा आप जैसे कि विधवाओं का गांव माना जाता है कि अमृतसर में, और शायद इंडिया में पहली बार अगर कोई नशा छुड़ाऊ केंद्र लेडीज़ के लिए बना है, वो भी हमारे लिए शर्म की बात है कि वो पंजाब में बना है। नशा इस कदर बढ़ गया है पंजाब में। नशे को ख़त्म करने के लिए आम आदमी पार्टी वचनबद्ध है कि पहले एक महीने में नशा पंजाब में ख़त्म किया जाएगा और जो लोग इसके आदी हो चुके हैं नशे के, उन लोगों के लिए ऐसी सहूलतें दी जाएंगी, डॉक मेडिकल एड दी जाएगी, सहायता दी जाएगी, वो सरकार के खर्चे पर होगी, जिससे वो अपना मुड़ वसेमा जिसको कहते हैं कि वो किया जाएगा।
सर, अगर हम बात करें पंजाब के कर्जाई होने की, तो पंजाब इस समय कितना कर्जे में डूबा हुआ है?
करीब करीब दो लाख करोड़ का है, जिसमें मैं कहूँगा कि आ, हमारे जो नेशनल कॉज के लिए टेररिज्म एक नेशनल इशू था, उसके लिए बहुत बड़ा खर्चा किया गया था और ये केंद्र की तरफ से होना चाहिए था। उसकी बजाय जो उस समय 1980s के दौर में या 1990s के दौर में खर्चा हुआ, वो सारा खर्चा पंजाब के ऊपर डाला गया और वही खर्चा आज बढ़ के इतना ज़्यादा हो गया है कि हमें सहूलतें हमारी बंद हो चुकी हैं और टैक्सेस हमारे पर इतने इम्पोज किए गए हैं कि टैक्सेस इतने बढ़ा दिए गए हैं। मैं बात करूं टैक्सेस की, तो टैक्सेस में एक काउ सेस नाम का टैक्स है जिससे हज़ारों करोड़ रुपया वसूल किया जाता है हमसे। हम कोई भी छोटी चीज़ खरीदते हैं, चाहे माचिस की एक डिब्बी ले लें, उस पर भी लगता है। तो मैं उस काउ सेस लेने के बावजूद भी हमारे पंजाब में आवारा, मैं कहूँ गौ बहुत ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से हर आदमी को और इनफैक्ट गौ माता को भी इस तरह के एक्सीडेंट्स की वजह से नुकसान पहुंचता है। और अगर कोई सरकार टैक्स ले रही है तो उसकी हमें सहूलत क्यों नहीं दे रही है? इसी तरह के जो मुद्दे हैं वो लेकर हम लोग आगे बढ़े हैं कि अगर कोई टैक्स वसूल किया जाएगा, मिसाल के तौर पर टोल टैक्सेस की बात आ रही है, टोल टैक्सेस वसूले जा रहे हैं, कितनी देर से टोल टैक्स लागू हो गए हैं, उनके पैसे भी रिकवर हो गए हैं, फिर भी टोल टैक्सेस इम्पोज्ड हैं। वो क्यों है? क्योंकि पॉलिटिकल प्रोटेक्शन है उनको, पॉलिटिकली उनके घर पे पैसे पहुंच रहे हैं। यही सारी चीज़ें एक बड़ा मुद्दे हैं।
सर, आखिरी सवाल, आपको जनता यहाँ से वोट क्यों दे?
वोट क्योंकि मैं कहूँगा एक, मैं हर वक्त जब भी यहाँ पे अपने इलाके में जिस जिस आदमी के साथ भी मेरा मतलब इंटरेक्शन रही है, किसी के साथ आज तक मैंने बेईमानी नहीं की है, किसी के साथ धक्का नहीं किया है। और दो चीज़ें मैं जो हर वक्त हर आदमी को दी हैं, वो है एक समा और एक सत्कार। और इन जो आज से पहले जो मेरे 20-25 साल से यहाँ से एम एल एज़ हैं कांग्रेस और अकाली दल के, उन्होंने सत्कार भी नहीं दिया है और समा भी नहीं दिया है। इसी तरह मैं कहूँगा कि मैं एक यहाँ पे राइस मिलर एसोसिएशन थी हमारी, जो कि इस कगार पर थी कि ख़त्म होने के कगार पर थी। दस राइस मिल्स बंद हो चुके थे, दूसरे भी बंद होने के किनारे थे। जब मैंने टेक ओवर किया एज ए प्रेसिडेंट, मैनेजमेंट मेरे को करनी आती है, सभी भाइयों को साथ लेकर चलना आता है, सभी लोगों से प्यार करना आता है। इस वजह से मैं समझता हूँ कि अगर कोई मैनेजमेंट मेरे हाथ में आएगी, चाहे वो किसी भी तरह की मैनेजमेंट हो, मैं अच्छी तरह से कर लूँगा और सभी भाइयों को प्यार से अपने साथ लेते हुए, सत्कार मान देते हुए, समा देते हुए आगे ऐसा एक रामपुरा फूल का ऐसा निर्माण करेंगे जिसमें भाइयों का भाई से प्यार बढ़े, ना कि ये हो कि इससे पहले जो दोनों सरकारें रही हैं, एक एक पीटता था, दूसरा उनके मलहम लगाने भी नहीं आता था, वो अपना अपने घर पे बैठा रहता था। अगर उसके पास कोई जाता था तो उसकी नीति ये थी कि अगर इसको एक पीट रहा है तो शायद चल के दूसरे मेरे पास आएंगे। इसी तरह की नीतियाँ ये ख़त्म करते हुए हमने भाईचारक सांझ जो हमारे रामपुरा फूल हलके में मैंने हर बार मैंने कोशिश की है कि वो बढ़े और आगे भी बढ़ाऊँगा उसको। मेरे साथ सभी सभी भाइयों का प्यार है, इसलिए मैं समझता हूँ कि वोट मेरे को करेंगे। Thank you.
तो ये थे मनजीत सिंह जी, जिन्होंने कहा कि मैंने जनता को समय और सत्कार दिया है और मैनेजमेंट के ये काफ़ी माहिर हैं। तो देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ की जनता इनको जिताकर अपनी सेवा के लिए लगाती है या नहीं। कैमरामैन वरिंदर मेहरा के साथ मैं नीरज बाली, DainikSavera टीवी, रामपुरा फूल।